दोस्तो जैसे की वीडियो का टोपिक है ठाइड के मोसम में आप अपना वजन बहुती जल्दी कैसे बढ़ा सकते हैं तो हम ज़्यादा देर नहीं करेंगे इसी टोपिक पर बात करेंगे और डीपली बात करेंगे बस चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तो सबसे पहली बात तो ही आती है कि क्या इस मोसम में जल्दी वेड़ गेन होता है क्या दूसरे मोसम में नहीं हो पता तो वैसे तो आप वेड़ गेन किसी भी मोसम में कर सकते हैं पर इस टाइम पर सर्दियों में वेड़ गेन बहुती जल्दी हो जाता है क्योंकि इस टाइम पर एनरजी स्टो डूकुल भूल जाहिए वेडगेंट करना है? तो करना है? सहीच से आपको फोलो करना है . अब मैं आपको बताता हूँ किस तरीके के से आपको ज़्याता देर तक सुभा को नहीं सोना है मतलब जल्दी उड़ जाईए क्योंकि बोड़ी को एक्टिव करना है मैं ज्यादा देर तक अगर बैड़ पी पड़े रहोगे तो बोड़ी इनक्टिव रहेगी तो बोड़ी को एक्टिव करना जरूर ही है अब दोस्तों बात आती है सबसे पहले एक्सरसाइज की सुबह में मोड़ते हो तो पानी जरूर पीना हल्गा गुंगुना पी लेना पानी आपको जरूर पीना है अब बात होती है एक्सरसाइज के अगर आप सुबह में एक्सरसाइज करते हैं या साम में एक्सरसाइज करते हैं टाइम आपको खुद सेलेक्ट करना है यहां पर टाइम मैं नहीं बताऊँगा क्यूंकि टाइम सभी का अपने हिसाब से होता है पट एक्सरसाइज पर नीजरूर है दुस लगभग 40 मेट से तो ज़्यादा ही कर लिए एक घंटे तक एक्सरसाइज कर लिए क्योंजी कि यह जितना आप एक्सरसाइज करेंगे उतनी ज़्यादा आपकी मसल्स को भूक लगेगी और उसके बाद आप एक रिकवरी के लिए अच्छी सी डाइट दें बोड़ी को बहतरी दोस्तो एक्सरसाइज करने के बाद आपको लेनी है एक बहतरी डाइट जिसमें कि आपको लेनी है 10 ग्राम किस्मिस और आप लगभग 15 बादाम ले दीजिए क्योंकि थोड़े से गर्म होते हैं तो ठंड से भी आपको बचाएंगे इन दोनों को आप भीगो दीजिए यह इजली डाइजेस्ट हो जाते हैं आपको चार खजो ले लेनी है और दो ले लेना है केले डाइसोग्राम मिल्क अब इन सभी को आपको एक सेग बना लेना है दोस्तो लिक्विड बहुत जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है आपको सेग बना लेना है और उसके बाद इस सेग क आपको देखने को मिलेगा पिछके हुए गाल आपके भर जाएंगे बोड़ी अच्छी हो जाएगी सोलिड हो जाएगी आप खुद देखेंगे और पहत्री इन रिजल्ट आपको मिलने के बाद आप कमेंड करना और कुछ और टोपिक पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंड कर वीडियो को सेर जरूर करें जय हिंद